हेलो दोस्तों, अगर आप डाटा एंट्री का काम कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं तो ये देखिए, अगर आपको डाटा एंट्री में अगर काम दे देगा कि यहाँ पे नाम रहेगा, टाइटल रहेगा, उसका आधार नंबर या फिर उसका मोबाइल नंबर रहेगा, एड्रेस रहेगा और सभी को आपको अलग अलग कॉलम में लिखना होगा, तब आप कैसे लिखिएगा। यहाँ पे आपको नमूना के तौर पे, डेमो के तौर पे थोड़ा सा छोटा दिखा रहे हैं। आपका डेटा कितना भी बड़ा हो सकता है, कैसा भी हो सकता है, तो उन सभी डेटा को आपको मैनेज कैसे करना है आपको इसमें ये बताएंगे। देखिए, हमारा जो सबसे पहला जो ट्रिक होगा, सबसे पहला बात आपको जो सिखाने वाले हैं उसमें ये होगा कि यहाँ पे देखिए आपको सब कुछ लिखा हुआ है और इसके बीच में एक स्पेस है और स्पेस है और इस स्पेस के बाद यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर रह सकता है या फिर कुछ भी रह सकता है, या इसमें पे टाइटल है तो उसका एड्रेस रह सकता है। तो इसको हमको अलग अलग कॉलम में लिखना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इसको करना होगा सेलेक्ट, और सेलेक्ट करने के बाद आपको प्रेस करना है अल्ट ए प्लस ई। तो यहाँ पे देखिए आपका कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा, ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा कन्वर्ट टेक्स्ट टू कॉलम का। इसके बाद आपको कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट के बाद यहाँ पे देखिए हमारा बीच में यहाँ पे देखिए डेटा में क्या प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे स्पेस है, ये स्पेस को हटा करके आपको सभी डेटा को अलग अलग कॉलम में लिख देना है। तो यहाँ पे देखिए स्पेस पे कर देंगे क्लिक, इसके बाद कर देंगे नेक्स्ट, इसके बाद कर देंगे फिनिश और फिर कर देंगे ओके। ये देखिए हमारा डेटा जो है सभी अलग अलग हो चुका है। ये देखिए हमारा डेटा अलग हो चुका है। लेकिन अगर इस स्पेस के जगह पे कॉमा रहेगा तब क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखिए हम डेटा के बीच में कॉमा डाल दिए हैं, कॉमा डाल दिए हैं। इसके बाद आपको डेटा को अलग करना होगा, तब कैसे कीजिएगा। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें अभी और भी बातें आपको हम बताने वाले हैं। छोटा सा वीडियो है, प्यारा सा वीडियो है, आप लोग देख लीजिएगा, आपको बहुत ही काम देगा डाटा एंट्री में। आपको फिर से आपको वही प्रेस करना है alt A E, sorry select कर लीजिएगा, पहले पहले सिलेक्ट कर लेना है सभी को। सिलेक्ट करने के बाद आपको प्रेस करना है अल्ट ए ई और इसके बाद फिर से आपको कर देना है नेक्स्ट। और नेक्स्ट के बाद यहाँ पे देखिए हमारा स्पेस नहीं है, यहाँ पे हमारा यहाँ पे हमारा जो डेटा है उसमें कॉमा है, तो आपको कॉमा पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है और फिनिश कर देना है और ओके। ये देखिए हमारा डेटा अलग हो चुका है। यहाँ पे देखिए ये हमारा जो ट्रिक है वो काम कर रहा है। इसके बाद अगर आपका डेटा में कहीं पे कॉमा, कहीं पे स्पेस, कहीं पे कॉमा और कहीं पे स्पेस रहेगा, तब आप उस डेटा को कैसे मैनेज कीजिएगा कीजिएगा कैसे उसको करेक्ट कीजिएगा। तो फिर से आपको अल्ट ए ई दबा देना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं, अल्ट ए और ई दबा देना है। ध्यान रहे जब आप अल्ट दबाइएगा उसके बाद ए दबाइएगा और उसके बाद आपको ई दबाना है। फिर आपको कर देना है नेक्स्ट और कर देना है नेक्स्ट, सॉरी बैक। यहाँ पे देखिए हमारा कॉल कॉमा और स्पेस दोनों है, तो यहाँ पे दोनों को हम क्लिक कर देंगे यहाँ पे देखिए, और इसके बाद कर देंगे नेक्स्ट और फिनिश। ओके, ये देखिए हमारा डेटा अलग हो चुका है। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो है लेकिन आपको जानकारी बहुत अच्छी मिली होगी। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, और ऐसे ही टिप्स और डाटा एंट्री का काम सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगला वीडियो में और कुछ नई अच्छी ट्रिक्स एंड टिप्स के साथ।